Today's topic is very interesting, that is symbolic interactionalism. अब टर्म जो है उसी को ही सुनकर इंसान सोचता है कि ये सिंबॉलिक इंटरेक्शनिज्म क्या होगा। सिंबॉलिक इंटरेक्शनिज्म बेसिकली जो बात हमें कम्युनिकेट करती है ये थ्योरी है, ये फ़िलासफ़ी, उसमें ये है कि हर जगह पर दुनिया में कुछ सिंबल्स जो हैं वो कॉमन होते हैं और उन कॉमन सिंबल्स की वजह से इंसानों का आपस में इंटरेक्शन जो है वो मुमकिन भी है और वो ज़्यादा खूबसूरत हो जाता है। मसलन बहुत बचपन में हमें अपनी जो ज़ुबान होती है उस ज़ुबान की वजह से वो एक ज़ुबान बोलने वाले लोग बचपन से लेकर बड़े होने तक हमें हमेशा वो ज़्यादा अच्छे लगते हैं। फिर एक सा लिबास पहनने वाले लोग, ठीक है। तो सिंबॉलिक इंटरेक्शनिज्म जो है, आप अगर एक जगह पर हैं और कहीं सफ़र करके दुनिया के किसी और कोने में जाएं तो आप ढूंढ रहे होते हैं कोई अपनी जैसी ज़ुबान बोलने वाला, कोई अपने जैसे लिबास पहनने वाला या अपने जैसी खुराक खाने वाला। तो ये बेसिकली Political Sociology के अंदर एक ऐसी डिबेट है जो हम सबके जज्बात से नियरर है। इसी वजह से इस स्कूल ऑफ थॉट की जो अहमियत है वो और ज़्यादा हो जाती है, क्योंकि इसके ज़रिए माशरे के अंदर जो सोच दी गई है वो पहले से ही हमारे जज्बात, हमारे ख़यालात से मैच करती है। Because symbolic interactionism is a social theoretical framework associated with George Herbert, because it is a perspective that sees society as the product of shared symbols. A central concept of symbol interactionism is the self. अब क्या है, सबसे पहले मेरे लिए क्या चीज़ अहमियत रखती है? ज़ाहिर है मेरी ज़ात। और फिर मेरी ज़ात से जब मुताल्लिका चीज़ें मेरे सामने आएंगी और वो सारे सिंबल्स जो मुझे नुकसान ना दें तो मेरे लिए वो अहम भी होंगे और मेरे लिए वो इम्पॉर्टेंट भी होंगे। और उससे जो मेरा ताल्लुक़ दूसरों के साथ बनेगा, यानी वो जो आप में और मुझ में कॉमन है, वहाँ पर हमारा चूँकि इख्तलाफ नहीं होगा, हमें एक दूसरे के साथ खसूसी वाबस्तगी जो है वो पैदा हो जाएगी, जिसकी वजह से सोसाइटी जो है उसके अंदर लोगों का आपस में ऐसा इंटरेक्शन होगा, लोग आपस में एक दूसरे से इतने करीब होंगे कि इस इंटरेक्शन की वजह से ही माशरे के अंदर जो है वो खसूसी फ़िज़ा पैदा होगी। और ख़ास तौर पर इसमें सबसे पहले, जैसे मैंने पहले जिक्र किया, this is done by the use of language to interact with each member of the society, because language is very much important. And then everyone has a role to play in society.
They also can see themselves as others see them. अब ये चीज़ अहम है, इसको हमें समझना है कि अगर मैं आपको अपने जैसी नज़र आऊँगी और मुझे आप अपने जैसे नज़र आएंगे, तो जो हमारे दरमियान ताल्लुक़, जो वाबस्तगी होगी, उसकी वजह से हो सकता है कि हम छोटे मोटे मामलात को इग्नोर कर दें। अगर हमारा कहीं इख्तलाफ भी होगा तो उस वाबस्तगी की वजह से, जिसमें जज्बाती वाबस्तगी ज़ाहिर है डोमिनेटिंग होगी, उसकी वजह से हमारा इंटरेक्शन, हमारा आपस का जो ताल्लुक़ है, उसकी मजबूती की वजह से हम जो है बहुत सारी छोटी मोटी बातों और बाज़ औक़ात बड़ी बातों को भी इग्नोर कर देते हैं। लेकिन सिंबॉलिक इंटरेक्शनिज्म के अंदर जो सबसे अहम चीज़ है, that is primary socialization, that behaviour of a child, because every child he learns the behaviour or she learns the behaviour from the family. तो सिंबॉलिक इंटरेक्शनिज्म की बेस क्या है? वो है primary socialization, then secondary socialization, because हर मुआशरा जो है, ख़ानदान से जब फ़र्द बाहर निकलता है तो फिर मुआशरा उसकी तरबियत करता है, और फिर उसके बाद मुआशरे के अंदर अफराद के हवाले से जो जजमेंट्स होती हैं, यानी मुआशरा फ़र्द को किन निगाहों से देखता है, मुआशरे के अंदर अफराद के बारे में कैसा इमेज है, ये सब सिंबॉलिक इंटरेक्शनिज्म की बेस है। अगर हम इसको और आसान तरीन तरीके से समझना चाहें कि हर फ़र्द की एक पहचान है, उस पहचान को ज़ाहिर करने के बहुत सारे तरीके हैं। वो ज़ुबान हो सकती है, वो रवायात हो सकती हैं, वो लिबास हो सकता है, उसके साथ साथ वो हमारा रहना सहना, हमारी खुराक हो सकती है। इन सब की बुनियाद पर हम मुआशरे में अपने जैसे लोगों के साथ इंटरेक्ट करने में, बिहेव करने में, ताल्लुक़ रखने में ज़्यादा आसानी जो है वो महसूस करते हैं। लेकिन अगर हम ये देखें कि ये सब चीज़ें हम सीखते कहाँ से हैं, तो ज़ाहिर है इसमें बुनियादी तौर पर सबसे पहले हमारे ख़ानदान का किरदार होता है, फिर उसके बाद हमें ख़ुद मुआशरा सिखाता है, हमारी सोसाइटी सिखाती है, बाज़ औक़ात स्कूल, मज़हब, ये सब का रोल, हमारी एजुकेशन का रोल भी इम्पॉर्टेंट होता है। लेकिन हर मरहले पर कुछ जो कॉमन चीज़ें हम सीखते हैं वो हमारा एक दूसरे के साथ मिलना जुलना, रहना सहना होता है।
अपने जैसे लोगों के साथ रहना आसान है, कहीं और जाकर इंटरेक्ट करना, वहाँ एडजस्ट करना, उस पर सवाल होते हैं। क्यों? क्योंकि फिर बहुत सारे लोग हमारी शनाख्त पर, हमारे रवैयों पर, हम हमारे बारे में जजमेंटल होते हैं। वो ऐसी बातें करते हैं कि अगर हम उन्हें नापसंद हैं, बाज़ औक़ात हमें कुछ लोग नापसंद होते हैं, तो यकीनन इससे फिर माशरे के अंदर इख्तलाफात पैदा होते हैं और बाज़ औक़ात ये इख्तलाफात ऐसे मसाइल की शक्ल इख्तियार कर लेते हैं जो माशरों की यकजहती पर सवाल उठा देते।